इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में बात होगी अमेरिकी फाइटर जेट F-21 की, जिसने MMRCA 2.0 की डील में अपनी मजबूत दावेदारी के साथ एंट्री मारी है। कंपनी का दावा है कि F-21 fighter jet में उनकी पांचवी पीढ़ी के लड़ाकू विमान F-22 और F-35 jets की बेहद अहम तकनीकों को शामिल कर लिया गया है और कंपनी इसे मेक इन India के तहत पूरी तरह से भारत में बनाने का ऑफर दे रही है। मेक इन India का फायदा यह होगा कि इससे भारत के भीतर ही इस फाइटर जेट का इकोसिस्टम तैयार हो जाएगा। सर्विस हो, मेंटेनेंस हो या फिर स्पेयर पार्ट्स, ना तो इनकी कमी होगी ना ही इनकी क्वालिटी खराब होगी, क्योंकि ये सब कुछ भारत की निगरानी में होगा। आपको मैं बता दूं कि Lokheed Martin पहले से ही टाटा के साथ मिलकर भारत में काम कर रही है। भारतीय वायुसेना की जरूरत को देखते हुए उसने पहले से ही मेक इन India की जरूरतों को पूरा करने का काम शुरू कर दिया है, जिससे अगर F-21 को चुना जाता है तो बिना किसी देरी के पहले दिन से काम शुरू किया जा सके।
We are gonna make it in India. We have partnered with Tata. We are gonna build the airplane here in India. We have assessed over 450 companies via strengths and weaknesses. We have visited over 250 companies here in India to build our ecosystem, to identify the plan, so that when India runs the competition and they select the F-21, we are ready to start on day one building the airplane.
कौन-कौन से बड़े बदलाव भारत की जरूरतों के हिसाब से इसमें किए गए हैं, इसकी जानकारी आपको दूं उससे पहले एक बार जरा आप चेक कर लीजिए कि आपकी दाईं ओर जो लाल बटन दिख रहा है उस पर क्या लिखा हुआ है, सब्सक्राइब या फिर सब्सक्राइब्ड। सब्सक्राइब्ड लिखा है तो आपका बहुत अभिनंदन है, लेकिन अगर सब्सक्राइब लिखा है तो प्लीज जल्दी से इस लाल बटन को क्लिक कर दें और हाँ, साथ में बेल आइकॉन भी दबाएं जिससे आपको Defence Detective के वीडियो अपलोड करते ही जानकारी मिल जाए। तो बात हो रही है अमेरिकी F-21 fighter jet की। इसे बनाने वाली कंपनी Lokheed Martin ने वादा किया है कि अगर भारतीय वायुसेना इसे चुनती है तो वो इसे भारतीय वायुसेना के अलावा किसी और देश या किसी और वायुसेना को इस F-21 fighter jet को नहीं देंगे। और भारतीय वायुसेना की जरूरतों के मुताबिक इसमें कई बड़े बदलाव करते हुए भारत के स्वदेशी सिस्टम्स को भी इसमें इंटीग्रेट करने के लिए कंपनी राजी हो गई है।
You look at the F-21, across the backbone of the airplane, we have a dorsal. That dorsal is additional volume and space that we can add indigenous India systems into the airplane. The airplane will have enough power and cooling to be able to incorporate and integrate those systems.
On the CFT, on the airplane, we also have CFTs. Those are conformal fuel tanks. You'll see their aerial refueling probe. It is retractable. It goes into the airplane, allows you to do aerial refueling. Also, what I'd like to point out on the hard point, we have the IRST. The IRST is infrared search and track, has long range detection of targets.
लेकिन भारतीय स्वदेशी इंटीग्रेट करने वाले सिस्टम कौन से होंगे, क्या इनमें भारतीय हथियार भी शामिल हैं, इसके बारे में कंपनी ने कोई जानकारी नहीं दी है, क्योंकि अगर भारतीय मिसाइलों को इसमें इंटीग्रेट नहीं किया गया तो फिर हमारे लिए ये ज्यादा फायदेमंद नहीं है। अब आपको बताते हैं कि F twenty one में ऐसी कौन-कौन सी तकनीक है जो पांचवी पीढ़ी का अमेरिकी फाइटर जेट F twenty two Raptor और एफ थर्टी फाइव लाइटनिंग से ली गई है। इसमें है target tracking device, helmet mounted tracking system, long range infrared search and tracking यानी कि I R S T system, advanced cockpit, large display area और A P J eighty three A E S A radar. F twenty one का ये जो रडार है A P G eighty three, ये बेहद आधुनिक रडार है। ये ऑल वेदर रडार है, स्टैंड ऑफ प्रिसीजन टारगेटिंग में इसमें है, हाई क्वालिटी कोऑर्डिनेट जनरेट करता है, हाई रेजोल्यूशन मैप्स हैं इसमें, सर्च और टारगेट को लॉक करने की स्पीड बहुत ज्यादा है, बहुत छोटे टारगेट को भी डिटेक्ट कर सकता है, दूसरे रडार से करीब पांच गुना ज्यादा भरोसेमंद है। इसमें मैरीटाइम मोड भी है, यानी समुद्री ऑपरेशन में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी टारगेट डिटेक्शन और ट्रैकिंग रेंज जबरदस्त है, 370 किलोमीटर दूर से ही ये टारगेट का पता लगा सकता है और एक साथ 20 से ज्यादा टारगेट को ट्रैक कर सकता है। ऐसा ये इसलिए कर पाता है क्योंकि इसमें एफ ट्वेंटी टू में लगे ए पी जी सेवेंटी सेवन और एफ थर्टी फाइव में लगे ए पी जी एटी वन की तकनीकों को मिलाकर बनाया गया है। यानी इस रडार में दुनिया के दो सबसे शानदार फाइटर जेट्स के रडार का मिश्रण लगा हुआ है। अब आते हैं इसकी मारक क्षमता पर। क्या इसके आने से भारतीय वायुसेना की अटैकिंग कैपेबिलिटी बढ़ेगी? एफ ट्वेंटी वन में दस हार्ड पॉइंट्स हैं, तीन तीन इसके विंग्स के नीचे और चार फ्यूजलाज के नीचे। लेकिन इसमें सबसे खास है ये triple missile launcher।
Another feature that we've added is a triple missile launcher. So with this triple missile launcher that we have on the airplane, it allows you to carry 10 air-to-air missiles.
यानी हार्ड पॉइंट्स को लेकर एफ ट्वेंटी वन में किया गया ये बेहद बड़ा बदलाव है। ट्रिपल मिसाइल लॉन्चर की वजह से एफ ट्वेंटी वन की मारक क्षमता बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। यानी हार्ड पॉइंट तो एक है, लेकिन इसमें तीन एयर टू एयर मिसाइलें लग जाएंगी। ये देखिए, पहली, दूसरी, तीसरी, और ठीक ऐसा ही दूसरे विंग के नीचे भी है, यानी चौथी मिसाइल, पांचवी और छठी मिसाइल। यानी सिर्फ दो हार्ड पॉइंट्स का इस्तेमाल कर छह एयर टू एयर मिसाइलों से यह लैस हो जाएगा। और अगर ओवरऑल देखें तो कुल 10 एयर टू एयर मिसाइलें इसमें कैरी की जा सकती हैं, वो भी सिर्फ छह हार्ड पॉइंट्स को एंगेज करके। इसका मतलब यह हुआ कि बाकी के चार हार्ड पॉइंट्स में आप external fuel drop tanks, targeting pod या दूसरा कोई भी हथियार या उपकरण लगा सकते हैं। तो आप आसानी से समझ सकते हैं कि एंगेजमेंट की सूरत में F twenty one दुश्मन फाइटर जेट पर हमेशा बीस साबित होगा। यही नहीं, Lokheed Martin के मुताबिक एयरफ्रेम के सर्विस लाइफ को भी बढ़ाया गया है।
If you could pull back the skin and look inside the airplane, we have increased the structure. The structure life now, the service life of the airplane is 12,000 hours. That is 50% greater than any other fighter aircraft in the competition. So with this airplane, you can fly further, you can stay longer, and you can carry more ordnance on your weapon. It's an ideal solution that integrates with the existing fighter aircraft that are in the Indian inventory.
ये सब तो ठीक है, F twenty one शानदार फाइटर जेट है, लेकिन एक बड़ा सवाल यह है कि क्या भारतीय एयरफोर्स को वाकई F twenty one जैसे सिंगल सीटर फाइटर जेट की जरूरत है? क्योंकि ये है तो एफ सिक्सटीन का अपग्रेडेड वर्जन ही ना। कंपनी का दावा है कि ये 4.5 जनरेशन वाला फाइटर जेट है। दरअसल Indian AirForce को आने वाले 10 से 15 सालों में करीब 400 विमानों की जरूरत है, जिनमें 200 सिंगल सीटर और 200 डबल सीटर फाइटर जेट होंगे। जाहिर है ये बहुत बड़ी डील होने वाली है, जिसमें विदेशी विमान भी होंगे, देसी तेजस भी होगा। तिरासी तेजस एम के वन ए की डील दिसंबर तक हो जाने की उम्मीद है, लेकिन गड़बड़ी यह है कि तेजस का प्रोडक्शन रेट बेहद कम है। साल भर में 8 विमान, जबकि एयरफोर्स में स्क्वाड्रन्स की संख्या बेहद तेजी से कम हो रही है। इस वक्त 30-31 स्क्वाड्रन ही मौजूद हैं, जबकि चाहिए 42 स्क्वाड्रन। जिस तरह के हालात चीन के साथ दिख रहे हैं, उससे यह मानकर चलना चाहिए कि अभी नहीं तो भविष्य में लड़ाई बेहद मुमकिन है, और अगर ऐसा हुआ तो टू फ्रंट वॉर से इनकार नहीं किया जा सकता, यानी पाकिस्तान भी इस मौके का फायदा उठाना चाहेगा। चीन से उसका गठजोड़ किसी से छुपा नहीं है, तो ऐसे में एक ही विकल्प बचता है, विदेशी विमानों को खरीदना। हालांकि खुद वायुसेना अध्यक्ष air chief marshal R K S Bhadauria कह चुके हैं कि स्वदेशी विमान ही एयरफोर्स की प्राथमिकता है। इसके बाद यह कहा जाने लगा था कि MMRCA 2.0 की डील स्क्रैप हो गई है, लेकिन मेरा मानना है कि स्क्रैप नहीं हुई है, क्योंकि जिस हिसाब से भारतीय वायुसेना को फाइटर जेट्स की जरूरत है वो बिना विदेशी विमानों के अभी पूरी नहीं हो सकती। इसीलिए MMRCA 2.0 डील अभी भी मौजूद है। हाँ, इसकी देरी बढ़ती जा रही है। अभी कोरोना, फिर चीन की वजह से डील में और ज्यादा देर होगी और ये एक बेहद लंबी प्रक्रिया है। F twenty one भले ही शानदार फाइटर जेट हो, भले ही मेक इन India के तहत बनाने का ऑफर हो, लेकिन फुल टीओटी यानी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं मिलेगी, तो फिर इसका फायदा नहीं है, क्योंकि सिंगल सीट के लिए तेजस को हम डेवलप कर चुके हैं। मेरे हिसाब से उसी की प्रोडक्शन स्पीड बढ़ाने के लिए इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, क्योंकि तेजस फोर्थ जनरेशन का फाइटर जेट है और इससे हमारा काम चल जाएगा। और भविष्य स्वदेशी फाइटर जेट का ही है, क्योंकि विदेशी विमानों को लेने पर हमारी निर्भरता उन्हीं पर लगातार बनी रहेगी। रही बात ट्विन इंजन वाले फाइटर जेट के लिए, तो कुछ और राफेल खरीदे जा सकते हैं और बाकी तेजस के जो ट्विन इंजन वेरिएंट है उस पर काम किया जा सकता है। इसका फायदा ये होगा कि भारतीय वायुसेना को एक नए विमान के लिए जीरो से ट्रेनिंग की शुरुआत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि अभी तक हमने किसी भी अमेरिकन फाइटर जेट का इस्तेमाल नहीं किया है। वहीं राफेल हमारी वायुसेना में शामिल हो चुका है और हमारे पास फ्रेंच विमानों को उड़ाने का एक लंबा अनुभव भी है। तो दोस्तों, उम्मीद है Defence Detective का ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा। जल्दी ही हाजिर होता हूं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।